तो प्रदेश में कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम के लिए लागू Rajasthan एपिडेमिक अध्यादेश के तहत अब तक अस्सी हजार लोगों का चालान किया गया है, जिसके तहत एक करोड़ अड़तालीस लाख रुपए से अधिक का जुर्माना वसूला गया है, जिसमें सार्वजनिक स्थलों पर मास्क नहीं लगाने, बिना मास्क पहने लोगों को सामान बेचने वाले, सार्वजनिक स्थलों पर थूकने वाले, निर्धारित सुरक्षित भौतिक दूरी नहीं रखने वाले लोगों का चालान किया गया। महानिदेशक का पुलिस अपराध बीएल सोनी ने बताया कि क्वारंटाइन मापदंडों का उल्लंघन करने पर 3,500 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है, जिसमें करीब 7,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जबकि सवा चार लाख से अधिक वाहनों का चालान किया गया और 8 करोड़ रुपए से अधिक का जुर्माना वसूल किया गया। वहीं 18,800 लोगों को सीआरपीसी के प्रावधानों के तहत शांति भंग के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। सोनी ने बताया कि राजस्थान पुलिस की ओर से सभी निर्धारित प्रावधानों के तहत प्रभावी कार्रवाई की जा रही है। कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम के लिए राजस्थान पुलिस की बड़ी कार्रवाई है। अस्सी हजार लोगों का किया गया चालान, एक करोड़ अड़तालीस लाख रुपए से अधिक का जुर्माना भी वसूला गया।
Rajasthan महामारी अध्यादेश जब से जारी हुआ है तब से राजस्थान पुलिस ने अब तक अस्सी हजार लोगों के खिलाफ कार्रवाई करके और उनसे एक करोड़ और अड़तालीस लाख रुपए का जुर्माना वसूला है। इसमें मुख्य रूप से मास्क नहीं लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो नहीं करना, पब्लिक प्लेस पे थूकना, पब्लिक प्लेस पे शराब का सेवन करना और नशीली चीज़ों का सेवन करना, इसमें कार्रवाई की गई है। सोशल मीडिया के दुरुपयोग के अब तक 215 मुकदमे दर्ज हुए हैं, जिसमें कि दो सौ सत्तानवे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। कालाबाजारी के 132 प्रकरण एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट के तहत दर्ज किए गए हैं और टोटल लॉकडाउन जब से शुरू हुआ है तब से करीब साढ़े तीन हजार मुकदमे दर्ज किए गए हैं सात हजार लोगों के खिलाफ।